नमस्कार दोस्तों, anoop study zone में आपका स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे व्यंजन संधि। इसके पहले जो है हम लोगों ने स्वर संधि को इसके पहले वाले क्लास में हम पढ़ा चुके हैं, और अगर जिसने वीडियो नहीं देखा है जाके पिछली क्लास पिछली वीडियो में देख सकते हैं। आज देखेंगे व्यंजन संधि। व्यंजन संधि होती क्या है? व्यंजन संधि में होता है एक तरफ जो है व्यंजन का होना अनिवार्य है, दूसरी तरफ चाहे स्वर रहे चाहे व्यंजन रहे, वो चाहे या तो अगर उन दोनों के मिल मानी एक तरफ व्यंजन होगा चाहे पहली ओर चाहे दूसरी ओर, एक तरफ व्यंजन रहे और दूसरी तरफ जो है व्यंजन रहे चाहे स्वर रहे, उनके मिलने से जो विकार उत्पन्न होगा, जो परिवर्तन उत्पन्न होता है, वहां पे व्यंजन संधि होता है। जैसे एग्जाम्पल में दे सकते हैं, यहाँ पे है त यानी व्यंजन है, इधर भी है व्यंजन। अब इन दोनों के मिलने से एक इनमें परिवर्तन हुआ है, चित का जगह पे त की जगह पे न आ गया है, तो इस परिवर्तन या इस विकार को बोलते हैं व्यंजन संधि। या एक तरफ जैसे इस वाले एग्जाम्पल में देख सकते हैं कि इधर है व्यंजन और इधर है स्वर, इन दोनों के मिलने से यहाँ पे परिवर्तन हुआ है, तो इसको मतलब एक तरफ व्यंजन होना अनिवार्य है और दूसरी तरफ चाहे स्वर हो चाहे व्यंजन हो। अब ये जरूरी नहीं है कि पहले ही, जरूरी नहीं है कि पहले ही व्यंजन मतलब स्वर ही हो या व्यंजन ही हो, एक तरफ व्यंजन हो चाहे पहले तरफ चाहे दूसरे तरफ, और उन दोनों के जो संयोग से जो परिवर्तन होता है वही होता है व्यंजन संधि। व्यंजन संधि। अब व्यंजन संधि के जो रूल हैं, कुछ नियम हैं कि कैसे वे चेंज होते हैं, उनको उदाहरण के जो है उदाहरण के साथ हम लोग देखेंगे। तो पहला ग्रुप देखते हैं, पहला जो है रूल, इसमें है वाक धन ईस हो जाता है वागीश, दिक धन गज हो जाता है दिग्गज। तो ये होता क्या है कि अगर किसी भी वर्ग का पहला वर्ण हो, पहला अक्षर, जैसे वर्ग का पहला अक्षर, जैसे क या च, ट, त या प, इसके बाद इसके बाद जो है आए कोई स्वर, स्वर हो या वर्गों का जो तीसरा और चौथा, वर्गों का तीसरा या चौथा, तीसरा या चौथा अक्षर हो, तो इस क, च, ट, त, प ये जिस वर्ग के हैं, क का जो है ग में परिवर्तन हो जाएगा, यानी उसी वर्ग के तीसरे अक्षर में उनका परिवर्तन हो जाएगा। जैसे क का हो जाएगा ग में परिवर्तन, च का ज में परिवर्तन, ट का ड में परिवर्तन, त का द में परिवर्तन और प का ब में। जैसे एग्जाम्पल में, एग्जाम्पल में क्या था, वाक धन ईस, तो पहले में आया है वर्ग का प्रथम अक्षर यानी क, उसके बाद आया है स्वर, तो क जो है इसी वर्ग के यानी क के तीसरे, तीसरे वर्ण में, क ख ग, ग है तीसरा वर्ण, तो ओ ग में चेंज हो जाएगा, तो वाक धन ईस वागीस हो गया। उसी प्रकार दिक था, दिक धन गज, तो क जो है ग में चेंज हो जाएगा। उसी प्रकार सत धन आचार, त आया है, इसके बाद आया है स्वर, वो चेंज हो जाएगा, त का चेंज हो जाता है द में। इसी प्रकार है अप धन ज, तो प, प के बाद आया है वर्ग का जो है, क के बाद आया है वर्ग का तीसरा अक्षर यानी ज, तो अगर प है, प का चेंज होगा ब में, तो प की जगह पे आ गया ब, तो अप धन ज बराबर अपज। दूसरा देखते हैं रूल, दूसरा रूल, दूसरे में एग्जाम्पल है सत धन मार्ग बराबर सन्मार्ग, उत धन नति बराबर उन्नति, वाक धन मय बराबर वांग्मय, चित धनमय बराबर चितमय चिन्मय। तो इसमें क्या होता है कि अगर कि वर्ग का जो है प्रथम अक्षर हो, वर्ग के प्रथम वर्ण के बाद अगर कोई अनुनासिक वर्ण आता है तो जो एक वर्ग का प्रथम अक्षर होता है उसी वर्ग के अनुनासिक में चेंज हो जाता है, यानी वर्ग का प्रथम वर्ण यानी यही, इसके बाद अगर कोई अनुनासिक, अनुनासिक वर्ण जैसे म है, न है, अंग है, इय है, ये क्या है, अनुनासिक शब्द है, यानी पांचवा अक्षर जो होता है वो अनुनासिक होता है। और इसके बाद आ जाए अनुनासिक, तो जो ये वर्ग का प्रथम वर्ण है ये चेंज हो जाता है उसी वर्ग का, जैसे क है, क है तो क का अंग में चेंज हो जाएगा, म है, त है तो त, त का जो अनुनासिक उस वर्ग का अनुनासिक होता है न, तो न में चेंज हो जाएगा उसी वर्ग के अनुनासिक में, जो जिस वर्ग का प्रथम वर्ण होगा पहले में।
तो इस तरह त है सत धन मार्ग, यहाँ पे है त, तो त जो है वो इसका जो अनुनासिक, जो इसके वर्ग का अनुनासिक होगा वो होगा नौ, तो सत धन मार्ग वो चेंज हो गया सन्मार्ग में। इसी प्रकार उत धन नति, त जो है हो गया चेंज हो गया नौ में, तो बन गया उन्नति। वाक धन मय, अब यहाँ पे क यानी वर्ग का पहला अक्षर आया, उसके बाद आया अनुनासिक, अनुनासिक वर्ण आया। अब क जो होगा उसी वर्ग के, क का जो अनुनासिक होता है उसका पांचवा अक्षर क्या होता है, अंग, तो क जो चेंज हो जाएगा अंग में, यानी वाक धनमय बन जाएगा वांगमय। इसी प्रकार चित धनमय बराबर हो जाएगा चिन्मय। नेक्स्ट रूल देखते हैं। अब अगर त के बाद आता है च या छ, त के बाद आया च या छ, तो जो त का जो परिवर्तन हो जाता है वो च में परिवर्तन हो जाता है, यानी त के स्थान पर त जो है उसके स्थान पे आ जाता है च। तो यहां पे क्या है, आया है त, त के बाद आया है च, तो त क्या होगा, बन जाएगा च में, तो उत धन चारण बराबर उच्चारण। उसी प्रकार सत धन चरित्र, यहां पे आया त, यहां पे आया च, तो त का परिवर्तन हो जाएगा च में, तो बन जाएगा सच्चरित्र। उसी प्रकार इसमें त पहले वाले में आया त, बाद में आया छ, तो भी त का परिवर्तन हो जाएगा च में, तो उत धन छिन बराबर उच्छिन। नेक्स्ट रूल देखते हैं। अगर पहले इधर आता है तो, तो या द, पहले अगर आए तो या द, उसके बाद अगर आए ज या झ, तो त या द का जो है वो परिवर्तन हो जाता है ज में। त या द जो है वो चेंज हो जाती है ज में। जैसे एग्जाम्पल में है, यहां पे पहले आया है त, इधर आया है त, त के बाद आया है ज, तो रूल के हिसाब से त, त या द जो है अगर ज या झ के पहले आते हैं तो उनका परिवर्तन होता है ज में। तो यहाँ पे सौ, सौ हमने लिखा, त का परिवर्तन जो है हो जाएगा ज में, त जो है चेंज होके हो गया ज में और उसके बाद जन आ गया, तो सत धन जन बराबर सज्जन। इसी प्रकार नेक्स्ट एग्जाम्पल, यहां आया है त, त के बाद आया है ज, तो त का परिवर्तन हो जाएगा ज में, तो उत धन ज्वल बराबर उज्जवल। नेक्स्ट, सत धन टीका जो है, सत धन टीका बराबर सट्टिका, यानी अगर इधर आता है, इधर आए तो, इधर आए द, और त या द के बाद अगर आए ट या ठ, तो त या द जो है वो परिवर्तित हो जाता है ट, यानी पहले वाले में इधर ट में। तो एग्जाम्पल में है तो, ट के बाद आया है ट, तो त का परिवर्तन जो हो जाएगा ट में, तो सत धन टीका सट्टिका। नेक्स्ट, अगर त या द के बाद, त या द के बाद अगर आता है ड, तो त या ड जो है वो उनका परिवर्तन हो जाता है ड में। तो यहां पे आया है तो, त के बाद आया है ड, तो त का परिवर्तन हो जाएगा ड में। उत धन डयन बराबर ए उ, फिर त का परिवर्तन हो गया ड में, उड और डयन है पहले से, तो उत धन डयन बराबर उड्डयन। नेक्स्ट देखते हैं, अगर त या द के बाद यहां भी, यानी यहां पे आप एक बार एक ध्यान दे रहे हैं कि सबके बाद त या द ही आ रहा है। अब त या द के बाद जो है आता है ल, त या द के बाद आए अगर ल, तो त या द का चेंज जो हो जाता है ल में। एग्जाम्पल में यहां पे आया है त, इसके बाद आया है ल, तो त का परिवर्तन जो होगा वो होगा ल में। तो तत् धन लीन, त यहां पे है, इस त का परिवर्तन हुआ ल में और यहाँ लीन है, तत् धन लीन बराबर तत्लीन, तल्लीन। उसी प्रकार उत, उत, उत धन लाश, तो त का परिवर्तन होगा ल में, तो उत उ है, त का परिवर्तन हुआ ल में और लाश यहाँ पे है, तो उत धन लाश बराबर उल्लास। अब यहाँ नेक्स्ट रूल जो है, नेक्स्ट रूल ध्यान से कि अगर इधर आया त और इधर आया द और उसके बाद अगर आ जाता है तालव्य श, तो जो यहां पे अभी तक इस वाले में क्या था कि केवल त या the he change हो रहे थे, लेकिन इस वाले में दोनों चेंज हो जाते हैं। तो त और द जो होता है वो चेंज हो जाता है च में।
और स जो होता है तालव्य स, वो चेंज हो जाता है छ में। अगर त और द के बाद तालव्य स आता है तो जो त और द है वो चेंज होता है च में, और स जो होता है तालव्य स वो हो जा चेंज हो जाता है छ में। जैसे एग्जाम्पल से उत धन श्वास, यहाँ आया है त, त के बाद जो आया है तालव्य स, तो त जो है वो चेंज हो जाएगा च में, यानी उ है त चेंज के हो के बना च और स के जगह पे आया छ, तो उत धन श्वास बराबर उच्छ्वास। इसी प्रकार इधर आया है द, इधर आया है द, इधर आया है तालव्य स, तो द जो होगा चेंज होगा च में और स जो होगा तालव्य वो चेंज होगा छ में। तो शरद, तो सर हमने लिखा, द जो हुआ वो चेंज हुआ च में और स जो चेंज हुआ छ में, तो शरद धन शशि बराबर शरद छसी। नेक्स्ट, अगर तो के बाद आता है, इधर है तो या द, उसके बाद आया ह, तो इसमें भी दोनों में चेंज होता है। त और द जो है, त द का जो चेंज हो जाता है वो होता है द में। त द जो होता है वो परिवर्तन होता है द में, और जो ह है, ह का परिवर्तन हो जाता है ध में। त द जो होता है द में और ह का ध में परिवर्तन हो जाता है। अब यहां पे देखिए एग्जाम्पल, उत धन इधर हर हार, तो त के बाद आया है ह, तो त का परिवर्तन होगा द में और ह का परिवर्तन जो होगा ध में, तो उत धन हार बराबर उद्धार। इसी प्रकार यहां है उत धन हरण, त के बाद आया ह, तो त का परिवर्तन किसमें होगा, द में। यहाँ पे द परिवर्तन, उ यहां हमने लिखा, त का परिवर्तन हुआ द में, ह का परिवर्तन हुआ ध में, तो उत धन हरण बराबर उद्धरण, उद्धरण, उत धन हरण बराबर उद्धरण। अब इसी को एक हम लोग उसमें सूत्र टाइप में इसको पिरो देते हैं, जिस एक ही जगह पे लिख देते हैं, जिससे आपको याद रहेगा। तो का जितना रूल है, तो में क्या था कि एक तरफ आता था तो और द, उसके बाद अन्य आते थे। तो यहीं पे लिखते हैं पूरा रूल कि एक तरफ आया तो और द, उसके बाद उससे जुड़ा च या छ जुड़ा, या ज या झ जुड़ा, या इसके बाद जुड़ा था ट या ठ जुड़ा, या उसके बाद इसमें जुड़ा था ड जुड़ा था, फिर ल जुड़ा था, यहाँ पे स जुड़ा था, यहाँ पे ह जुड़ा था। इतने जब त या द से जुड़ते हैं इतने रूल हैं। तो इनको हम देखते हैं यहीं पे कि अगर इससे जुड़ता है तो ए चेंज होता है च में, और ए वाला एक इधर एरो से याद रखिएगा कि इधर वाला चेंज हो रहा है। अब अगर यही इस वाले से जुड़ा तो यही इधर वाला, अब एरो, एरो से याद रखिए कि जो ए जिधर एरो है वही इधर वाला, अगर इधर एरो है तो ए वाला चेंज हो रहा है। तो च और छ जो होता है वो ज में चेंज हो गया। अब यहां से अगर ए जुड़ता है तो ए चेंज हुआ ट में। अब अगर यही इससे जुड़ता है ड से तो यही चेंज हुआ इधर ही एरो ड में। अब ए अगर यही इससे जुड़ता है ल से तो यही वाला चेंज हुआ ल में। अब अगर ये जुड़ता है स से तो यहां पे दोनों चेंज होते हैं, इधर एरो यानी त और द जो है वो चेंज हो जाता, हो जाता था च में, और इधर एरो इसका मतलब ए चेंज हो रहा है छ में। यहां पे दो चेंज होते हैं, यानी जो त द होता है वो होता है च में चेंज, और स जो होता है वो होता है छ में चेंज। अब जब ये जुड़ता है ह से तो यहां पे भी दोनों चेंज होते थे। त द जो होता था वो चेंज होता था द में, और ह जो होता था वो चेंज होता था ध में। इस प्रकार जो है त द से जुड़ने वाले जितने भी रूल हैं वो यहाँ पे समाहित हो गए हैं। नेक्स्ट रूल देखते हैं, नेक्स्ट रूल देखते हैं। यदि अगर इधर आया कोई स्वर, प्रथम साइड में कोई स्वर है, और उसके बाद अगर आता है छ, स्वर के बाद आता है छ, तो जो छ होता है, छ का चेंज हो जाता है छ में, यानी आधा च और छ में। यहाँ पे एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल में क्या था, इधर आया है स्वर यानी उ, उ के बाद आया है छ, तो वो चेंज होके बना अ नु, और छ जो चेंज हुआ, छ चेंज हो गया च छ में, तो बन गया अनुच्छेद। अनुधन छेद बराबर अनुच्छेद। इसी प्रकार यहाँ पे आया है आ, स्वर आया है, उसके बाद आया है छ, तो छ परिवर्तन होगा च छ, यानी आ धन छादन बराबर आच्छादन। उसी प्रकार परिच्छेद, इधर आया है ई स्वर, इधर आया है छ, तो इन ये जो है ये चेंज हो जाएगा परिच्छेद में, परिधन छेद बराबर परिच्छेद। नेक्स्ट रूल देखते हैं। अब इधर आता है पहले साइड में म, और म के बाद अगर आए अंतस्थ व्यंजन या ऊष्म व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन या ऊष्म व्यंजन। अंतस्थ व्यंजन में कौन से होते हैं? य र ल व। इसकी वीडियो हम मैंने बनाई है, आप चाहें तो देख सकते हैं। ऊष्म व्यंजन स, तीनों स जो है और उसके बाद ह। अब अगर म के बाद अंतस्थ व्यंजन या ऊष्म व्यंजन आ जाए तो जो म है वो चेंज हो जाता है अनुनासिक में। म जो है वो चेंज हो जाता है अनुनासिक में, म का परिवर्तन होता है अनुनासिक में। एग्जाम्पल से समझिए, यहाँ पे आया है म, म के बाद आया है स, दंत्य स, यहाँ पे यानी ऊष्म व्यंजन आया है। अब म का जो है चेंज किसमें होगा? अनुनासिक में। तो यहाँ पे देखिए स था, चेंज हो गया, म का जो चेंज हो गया अनुनासिक में, और यहाँ पे सार, संसार। अब यहाँ पे सम धन यम, यहाँ आया है म, म के बाद जो य है यानी आया है य का मतलब अंतस्थ व्यंजन, तो म जो है चेंज हो जाएगा अनुनासिक में, म का चेंज हो गया अनुनासिक में, तो सम धन यम बराबर संयम। अब यही म, अगर म के बाद, इसी म के बाद अगर कोई अन्य व्यंजन आता है, तो इस म का जो है चेंज अनुनासिक में भी होता है, अनुना, या तो अनुनासिक में हो जाएगा या तो जिस वर्ग का वर्ण आया है उसी वर्ग के जो है पंचम में जो हो जाएगा चेंज। तो मतलब ये नहीं है कि सिर्फ अंग में चेंज होगा, वो भी अनुनासिक शब्द वर्ण हैं लेकिन उसमें हो जाएगा उसी वर्ग के अनुनासिक में, उसी वर्ग के जो है पंचम जो है वर्ण। जैसे एग्जाम्पल से समझिए, जैसे यहाँ पे आया है किम, आया है म धन चित, इसके बाद आया है च, तो म, म का जो है या तो अनुनासिक में चेंज हो जाएगा, इसको, इसका या तो किंचित भी हो जाएगा, ऐसे भी लिख सकते हैं। लेकिन अब म, म के बाद आया है च, च का जो अनुनासिक वर्ण होगा यानी पांचवा वर्ण होगा वो क्या होगा, इय, तो जो है म इय में भी चेंज हो सकता है, इसी बात को ध्यान रखना है। तो किंचित या तो ए बनेगा किंचित या तो ए बनेगा किंचित। इसी प्रकार यहाँ सम, सम धन पूर्ण, तो सम म आया है, इधर आया है प, तो जो या तो संपूर्ण ऐसे भी बन जाएगा, संपूर्ण इस पर तरीके से भी बन सकता है, लेकिन इस रूल के हिसाब से जो ए आया है इधर प, तो प का जो पंचम वर्ण होगा वो क्या होगा, म, तो म जो है म में भी रह सकता है, बन सकता है संपूर्ण। नेक्स्ट रूल देखते हैं। नेक्स्ट रूल में क्या है कि अगर पहले साइड में आता है, अगर या आ जाए री, ऋषि री, या आ जाए र, या तो आ जाए जो है आ, स, और इसके बाद अगर आता है न, न आता है, अब बीच में उसके चाहे कोई स्वर आ जाए, अगर न के पहले भी, न के पहले, न के पहले चाहे स्वर आ जाए, स्वर ही क्यों ना आ जाए, या तो प वर्ग का कोई आ जाए, प वर्ग का कोई अक्षर आ जाए, या तो क वर्ग का ही कोई अक्षर आ जाए, या तो य र ल वही आ जाए, उसके बीच में न के पहले भी, चाहे न ही बस आ जाए या उसके पहले भी आ जाए, तो जो न है, न का जो परिवर्तन हो जाता है वो हो जाता है अड़ में। जैसे एग्जाम्पल से समझते हैं, यहां पे है भर, यानी आया है र, र के बाद आया है स्वर आ गया, न आया है, यहाँ पे न तो आया है, न के बीच में स्वर भी आ गया है, तो भी ये जो न है उसका परिवर्तन हो जाएगा अड़ में। तो भर धन अन था, तो यहाँ पे भ र आया और न का जो परिवर्तन होके वो हो गया अड़ में, भरण। जैसे नेक्स्ट एग्जाम्पल प्र, यहाँ पे आया है र, उसके बाद मान, न आया है लेकिन उसके बीच में आ गया है वर्ड म, लेकिन फिर भी न का चेंज हो जाएगा अड़ में, प्रधन मान बराबर प्रमाण। उसी प्रकार री इधर आया है, री के बाद तो न डायरेक्ट आ गया है तो तो चेंज होगा ही, तो री धन न बराबर ऋण। नेक्स्ट देखते हैं रूल, अगर इधर आए कोई स्वर लेकिन अ या आ को छोड़कर, अ या आ को छोड़कर, और उसके बाद अगर आ जाए स, दंत्य स, तो इस जो स का परिवर्तन होता है, ये स जो है दंत स मूर्धन्य स में परिवर्तित हो जाता है। एग्जाम्पल से समझते हैं। यहां पे आया है नी, नी मतलब यहां पे ए स्वर आया है ई, अब उसके बाद आया है स, तो अगर किसी भी स्वर के बाद स आता है तो स का परिवर्तन जो होता है इस वाले दंत स का परिवर्तन किसमें हो जाता है, मूर्धन्य स में। तो दंत स जो है मूर्धन्य स में परिवर्तित हो गया। यहाँ पे नि धन सिद्ध बराबर निषिद्ध। उसी प्रकार यहाँ पे भी वी धन सम, तो यहाँ पे स परिवर्तन, यहाँ पे भी ई आया है तो इसका परिवर्तन हो जाएगा स का दंत स यहाँ पे है, इसका हो जाएगा मूर्धन्य स में, तो बी धन सम बराबर विषम। नि धन सेध, फिर यहाँ ई आया है, यहाँ स आया है, तो निषेध, इसका परिवर्तन हो जाएगा इसमें। अब यहाँ पे उ आया है, यानी अ, अ या आ से इतर जो है स्वर आया है, उसके बाद इधर आया है दंत स, तो इसका परिवर्तन जो हो जाएगा मूर्धन्य स में, यानी सुधन सुप्त बराबर सुसुप्त। तो ये कुछ महत्वपूर्ण रूल, रूल थे जो है व्यंजन संधि के। उम्मीद करता हूं आप लोग को जो है समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो लाइक करें वीडियो, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद।